नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे बालों के लिए। जब बाल झड़ने शुरू होते हैं तो शुरुआत में इतने नहीं झड़ते, हम इसे मामूली बात समझकर टाल देते हैं, लेकिन बालों का गिरना समय के साथ साथ बढ़ता रहता है और कुछ महीनों में ये दुगनी रफ्तार पकड़ लेता है, जिसकी वजह से पहले के मुकाबले हमारे सिर पर बाल कम हो जाते हैं और पतले भी दिखाई देने लगते हैं। अलग अलग लोगों के बाल झड़ने की वजह अलग अलग होती है, लेकिन उम्र से पहले बाल झड़ना या गंजापन आना आज के समय की बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो चुकी है। अक्सर तरह तरह के प्रयास करने के बाद भी जब हमें कोई अच्छा परिणाम नहीं मिलता तो हम बाजार में मिलने वाली वस्तुओं का उपयोग करने लगते हैं, जिससे ये समस्या और बढ़ जाती है, क्योंकि उसके अंदर केमिकल होते हैं और केमिकल हमारे बालों के लिए घातक होते हैं। इसके लिए सबसे फायदेमंद है गुड़हल। गुड़हल का फूल चमत्कारी औषधि है। ये बालों से लेकर त्वचा तक चालीस से अधिक बीमारियों में काम आता है और बहुत ही लाभकारी है। इसका इस्तेमाल करने से हमारे बालों को मजबूती मिलती है, हमारे बाल लंबे समय तक नहीं टूटते, नहीं झड़ते और ना ही हमें गंजापन होता है। इसका जो मैं नुस्खा बता रहा हूँ, इसके लिए चाहिए हमें अरंडी का तेल और गुड़हल के फूल। इस नुस्खे को बनाने के लिए सबसे पहले दो पत्ते गुड़हल के ले लें, दो गुड़हल के फूल ले लें और इनको हाथों की सहायता से छोटे छोटे टुकड़े कर लें। बाद में इसके अंदर 100 एम एल अरंडी का तेल डालकर सात दिन के लिए शीशे के जार में रखकर धूप में रख दें। धूप में रखने से गुड़हल में मौजूद पोषक तत्व तेल में पूरी तरह मिल जाते हैं। सात दिन के बाद इस तेल को छानकर आप किसी दूसरे बर्तन में डाल लें। ये आपके लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण फार्मूला तैयार हो गया जो आपके बालों को झड़ने नहीं देगा, आपके बालों को गिरने नहीं देगा। इस तेल को आप अपने बालों की जड़ों में लगाएं और लगभग 10 से 15 मिनट हल्के हाथ से मसाज करें। ध्यान रहे, मसाज बड़े हल्के हाथ से ही करनी चाहिए। ज्यादा जोर लगाने से बालों की जड़ कमजोर हो जाती है, जिसकी वजह से थोड़े से खिंचाव के कारण भी आपके बाल टूट जाते हैं। तेल का इस्तेमाल बालों के धोने से दो घंटे पहले करना चाहिए। अगर आप रात भर लगाकर सोए रहें तो और भी उत्तम होगा, नहीं तो आप नहाने से या बाल धोने से दो घंटे पहले बालों की मसाज करें और उसके बाद आप अपने बाल धोएं या नहाएं। और केमिकल युक्त प्रोडक्ट यूज ना करें। गुड़हल के फायदे की बात करते हैं। कोलेस्ट्रॉल को और ब्लड प्रेशर को कम करता है गुड़हल। गुड़हल के पत्तों की चाय बना लें। इसके अंदर मौजूद तत्व कोलेस्ट्रॉल को कम करते हैं और साथ के साथ कोलेस्ट्रॉल को कम करने के साथ ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल करते हैं। गुड़हल के फूलों का गर्म पानी उबालकर पीना बहुत ही फायदेमंद होता है। डायबिटीज, मधुमेह, नियमित रूप से 20 से 25 पत्तियों का सेवन करें और आपकी डायबिटीज शर्तिया इलाज है। इसका पौधा आपको नर्सरी में आराम से मिल जाएगा और इसे घर पर लगा सकते हैं। किडनी और डिप्रेशन के लिए भी कामयाब है गुड़हल। अगर आपको किडनी की समस्या है तो आप गुड़हल की पत्तियों की बनी हुई चाय सेवन करें और इसी के साथ डिप्रेशन में भी लाभ मिलता है। गुड़हल का शरबत दिल और दिमाग की शक्ति प्रदान करता है। ये आपकी मेमोरी पावर को बढ़ाता है। जिन लोगों को बढ़ती उम्र के कारण मेमोरी लॉस हो जाती है या उनको याददाश्त कमज़ोर आ जाती है तो गुड़हल इस समस्या को दूर करने के लिए बहुत ही कारगर होगा। गुड़हल की दस पत्तियां, दस फूल लें, फिर इन्हें सुखाकर पीसकर इनका पाउडर बना लें और किसी एयर टाइट डिब्बे में बंद रख लें। दिन में दो बार दूध के साथ इस पाउडर को लेने से आपकी मेमोरी पावर में काफी इजाफा होगा, आपकी याददाश्त बहुत तगड़ी होगी। अगर मुंह में छाले हो गए हैं तो आप गुड़हल के पत्ते चबाएं, आपको आराम हो जाता है। बालों को मजबूत बनाए रखता है गुड़हल। पहले भी मैं बालों के लिए बता चुका हूं, दोबारा फिर मैं बता देता हूं। बालों के लिए काफी लाभदायक होता है गुड़हल। मेथी दाना, गुड़हल, बेर की पत्तियां पीस कर पेस्ट बना लें और 15 मिनट तक इसको बालों पर लगाएं। इससे आपके बाल मजबूत होंगे, स्वस्थ होंगे। सर्दी खांसी के लिए भी लाभदायक है गुड़हल। गुड़हल में अधिक मात्रा में विटामिन सी होता है। जब चाय या अन्य रूप में इसका सेवन किया जाता है तो आपको सर्दी खांसी के लिए भी काफी फायदेमंद होता है। इससे आपको सर्दी से जल्द राहत मिलती है। प्रदर के लिए यानी कि लिकोरिया के लिए भी गुड़हल लाभकारी है। शरबत बनाने के लिए गुड़हल के 100 फूल लेकर कांच के पात्र में रख दें और इसमें 20 नींबू का रस डाल दें और ढक दें। रात भर इस बर्तन को रख दें। सुबह अपने हाथों से मसल कर कपड़े से इस रस को छान लें। इसमें 80 ग्राम मिश्री, इसके अंदर 20 ग्राम गुले गाजबान का अरक, 20 ग्राम अनार का रस, 20 ग्राम संतरे का रस मिलाकर मीठी आंच पर पका लें, जो महिलाओं को प्रदर और लिकोरिये से आराम दिलाएगा। इसको 4 से 5 ग्राम की मात्रा में आप पीते रहें। खुजली और जलन के लिए गुड़हल का फूल सूजन के साथ खुजली और जलन जैसी समस्याओं से भी राहत दिलाता है। गुड़हल की पत्तियों का मिक्सी में अच्छी तरह पीस लें और सूजन और जलन वाले हिस्से पर इस पर लगाएं तो कुछ मिनट में आपकी सूजन और जलन खत्म हो जाएगी। मुहासे और पिंपल्स के लिए अगर आपको पिंपल्स और मुहासे की समस्या से परेशानी है तो गुड़हल की पत्तियों को पानी के साथ उबालकर अच्छे से पीस लें। इसमें शहद मिलाकर पिंपल पर लगाएं। कुछ ही दिनों में आपके पिंपल और मुहासे बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। एनीमिया की समस्या और स्टेमिना बढ़ाए। महिलाओं को अक्सर आयरन की कमी से एनीमिया की समस्या हो जाती है, लेकिन बहुत कम लोग इस बात को जानते हैं कि गुड़हल के फूल में एनीमिया का इलाज संभव है। आप 40 से 50 गुड़हल की कलियां सुखाकर अच्छे से पीसकर उन्हें किसी एयर टाइट डिब्बे में बंद रख लें। रोजाना सुबह शाम एक कप दूध के साथ एक चम्मच पाउडर एक महीने तक लें। इससे एनीमिया की समस्या दूर हो जाती है और स्टेमिना भी बढ़ता है। पाचन शक्ति को भी बढ़ाता है गुड़हल। लार में वृद्धि और पाचन शक्ति को बढ़ाने के लिए मुंह के छालों के लिए गुड़हल की 3 से 4 पत्तियां चबानी चाहिए, जिससे आपको काफी लाभ होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।